नमस्कार राम राम आप सभी का पालमिष्ठी के अन्चनल में एक बार फिर से सागत है आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि सड़न गे जो अचानक से धनकी प्राप्ति कराए आज उसकी बात करते हैं तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखें इस वीडियो के म नहीं और रोचक जानकारी मिलेवाली है और इसके पहले अगर आप लोगों नहीं इस चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो खिर्पया चैनल को सब्क्राइब और यह वीडियो को लाइक अवस कर लें तो आए अपने हाथों पर तीन मुख रेखाए देखते हैं सबसे पह आपको कितना डिसीजन लेते हैं या निर्डे लेते हैं उसके बारे में बताती है और इसी परकार से हमारी यह फिरते रेखो हमारे प्रेम संबंद के बारे में बताती है हम किसी के साथ कितना टैजमेंट है उसके बारे में बताती है जैसे कि हम जब सदन गेन की बात करते है अचानक से धनकी प्राप्ति के बारे में बात करते हैं, तो अपने फेट लाइन को देखते हैं, फेट लाइन, हमारे जितने भी प्रफेशनल होते हैं, जो पिसे रिलेटेट या हमारे जो बेवसाय होता है, वो हमारी फेट लाइन बनाती है, और फेट लाइन के उपर, जो फ कि हम जानते हैं कि राहू जो है, सड़न गेंदेता है। अंचानक से धनकी प्राप्ति भी कर्वाता है। हार इसी तरह से सनी हार काम को सिलो-मोशन से करता है। लेकिन , लंबे समय तक करता है। और राहू का काम अचानक से देना और जादा देना जैसे जादा लेता है तो ऐसे जादा वापिस भी ले लेता है जब देता है तो लेता भी है वो लेकिन कुछ समय के लिए तो आपको मालमान पनाई देता है जैसे कहते हैं गेन लाइप में हर कोई पाना चाहता है तो सबसे पहले हम जब गेंस की बात करते कि यह ढवम का च्यात्रा अचना कि अचना की प्राप्ती कराता थैं कै reun之前 आज पर अब को ऑगर को बन जाता है तो ऐसे को औरना चानक से व्रिधि करता है यह प्रोपार्टी बनाता ब apologize इन चीजों का अगर रहू के छेतर पे हैं तो आपको लोट्री का गेर्ण हम कह सकते हैं और दूसरी बाद, जब भी यहाँ पर तिरकोर बनता है, यह तिरकोर तो यह पिता की तरफ से आपको गेर्ण मिलने वाला है और यहां अगर मस्तिक रेखा के उपर बनता है यह माता की तरफ से आपको गेन मिनने वाना है यह माता की तरफ से और इसी के साथ हमारी यह जो सूर्द की रेखा है सूर्द की रेखा का जो विकास है जिसको कहते हैं हम सूर्ज रेखा अगर तिरकूर के साथ निकले तो आपको सदन गेंदेगा और अचानक से अधिक धन की बात होगी तो दोस्तों यह रही है आज की हमारी वीडियो फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सब का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्बाल